कि यह हमारे पास एक मटीरियल है इस मटीरियल पर हमने जो है फोर्स लगाया और जैसे ही फोर्स लगा कि हम इसको एक्सपेंड करेंगे जैसे ही फोर्स लगा कि इसको हम एक्सपेंड करेंगे डेलिटा एक्स तो यह फोर्स हम एक्सटेर्नल लगा रहा है याद रखना जब भी किसी मटीरियल पर हम जो फोर्स लगाते हैं तो उसके अंदर एक रियक्शन का फोर्स डेवलप होता है कितना रियक्शन का फोर्स डेवलप होगा आंसर जितना हम एक्सटेर्नल फोर्स लगा रहा है इतना हम एक्सटेर्नल फोर्स लगाँगे अंदर उतना रियक्शन का फोर्स डेवलप होगा उसको हम बोलेंगे डीफार्मीग फोर्स जैसे ही अपना लगाया हुआ फोर्स हम मटाएंगे तो ये वाला फोर्स क्या करेगा ये इसको उसकी अपनी पोजिशन तक लेता जाएगा वापस उसको अपनी पोजिशन पर लेके जाएगा जैसे एक रबर है एक रबर को हमने ऐसे मोड़ा external फोर्स लगाया चला जाए उस material को हम बोलते हैं वो elastic material है that is elasticity वो उस material के property के लाती है elasticity elasticity को maintain कौन रखता है आनसे ने elasticity को ». हमारा लगाया हुआ external force और जो उसके अदर create होगा deforming force तो दोनों में कौन maintain रखता है तो answer est deforming force elasticity को maintain रखता है deforming force create होता है तो वो उसको अपनी पोजिशन पर वापस लेके चाह जाता है बास समझ में आ गई नोट करिए नोट करिए बास समझ में आ गई इस पास समझ में आ गई बास समझ में आ गई देखिए कॉन्फिगुरेशन का मतलब क्या होता है हमारे पास मान लिजे एक बाड़ी है उस बाड़ी को हमने दबाया प्रियाद रखना उसका कॉन्फिगुरेशन चेंज हो गया उस बाड़ी को हमने फैलाए उसका कंफिगुरेशन चेंज हो गया उस बाड़ी को हमने एट दिया उसका कंफिगुरेशन चेंज हो गया ये देखिए ये एक body है पांच के उपर पांच molecules है एक के उपर एक molecules दो के उपर दो molecules कि इनको पतीन molecules पांच के उपर पांच molecules है हमने क्या किया हमने उसको एंट दिया तो अभी भी जो है पांच के उपर पांच molecules है लेकिन ये पहले वाले पांच के उपर पांच के तरह नहीं तो याज असना जब भी किसी body की shape और size बदलती है, change होती है, तो हम बोलते हैं, उसका configuration हो गया, उसके साथ configuration हो गया, उसका configuration change हो गया, बहुत समझ में आई, shape और size का बदलना ही configuration कहलाता है, नोट कर लिए, और elasticity गया है, elasticity material की वो property है, कि जब हम अपने deforming force को remove करते हैं, अपने external force को remove करते हैं, तो वो अपनी position में वापस आ जाता है, तो this is elasticity. hard material more elasticity, source material less elasticity, जितना अच्छा hard material होगा, उतना अच्छी elasticity होगी, अच्छा भाईया, क्यों ऐसा क्यों है, क्योंकि जितना ज़्यादा hard material होगा, उतना ज़्यादा force लगाएंगे, जितना ज़्यादा force लगाएंगे, उतना ज़्यादा अंदर reaction डिवलप होगा, वो उतनी जल्दी उसे वापस लेकर जाएगा, तो बताइए, इस steel और rubber में, कौन ज़्यादा अच्छाइलास्टी होगा, इस steel की rubber, very good, क्योंकि steel hard material है, steel is more elastic than rubber, note करें, देखिए, यह एक material है, ठीक है, इस material को हमने इस दिवार में बहांद रखा है, कील लगा कर हिंच कर रखा है, ठीक है, जब हम इस पर ऐसे force लगाएंगे, तो यह force इसके पूरे area पर लगेगा, ठीक, तो याद वैसना, force per unit area ही, जो हमारा कहलाएगा, वो express कहलाएगा, क्या कहलाएगा, stress, what is stress, force per unit area, एक, stress कैसी quantity होती है, तो stress cancer quantity होती है, इस्ट्रेस कैसा unit क्या होगी, पास्कल, या Newton per meter square, दोनों में कोई भी है, एक, नोट करिए, और यह कौन सा force होता है, यह restoring force होता है, तो याद रखना, stress कैसी क्या होता है, तो याद रखना, stress क्या होता है, restoring force per unit area, मतलब, जितना बाहर से हम deforming force लगाएंगे, उतना अंदर क्या create होगा, restoring force create होगा, और जितना अंदर restoring force create होगा, तो restoring force per unit area ही हमारा stress कहलाएगा, एक, कितने टाप के stress होते हैं, तो अंदर इस तीन टाप के stress होते हैं, पहला, यह सब्ची स्टारेंजों में पढ़ा ही नहीं गई लॉंगिट्यूडनल इस्ट्रेस वॉल्यूमेट्रेक इस्ट्रेस शेरिंग इस्ट्रेस लॉंगीट्यूडपास किविड़यर दरस पर जोल सब्सक्राइब यहां पर एक consecut यहीं पर यहां पर ऑहर डी फार्मीव अर रिस्टोरिंग पोर्स लगता है तो restoring force काम करता है उसको अंदर ले जाने के लिए फिरिक है है वो हमने उल्टा बोल दिया तो deforming force हमेशा बहार लगता है restoring force अंदर लगता है stress को हम बोल सकते है sigma मालो बहुत से writer इसको sigma भी note करते हैं तो what is longitudinal stress sigma क्या होता है force per unit area मालो अगर इसका radius r है तो इसको अब हैसा ली सकते है force upon area area को क्या ली सकते है पाई r square ठीक ठीक है sir यह longitude stress होता है volumetric stress में क्या होता है एक गुबारा हमने फूल आया तो यहतने volume में फूल गया तो यहाँ पे क्या होगा stress stress volumetric क्या होगा force per unit area कुछ लोग इसको लिख से delta p यह मैं आपको बताऊंगा ऐसा क्यों होता है अभी note कर लिए यहां पर देखो हमने ऐसे force लगा है tangentially तो देखो यह इतना change हो गया तो यहाँ पे formula क्या होगा sharing के लिए force per unit area लेकिन यह force कैसा लग रहा है tangentially लग रहा है अच्छा दोनों में अंतर क्या है longitudinal stress volumetric stress sharing interest तीनों के लिए formula सेम है force upon area force upon area force upon area difference यह है longitudinal stress पर हम तो force लगा रहा है तो वह देखे surface लग रहा है कैसा लगा है अच्छा अच्छा पर्पेंडिकुलर लग रहा है तो वह कैसा लग रहा है तो वह देखे surface लग रहा है तो याद रखना थिए ठीए सब्सक्राइब नोट करेंगे अब देखिए कैसे cushion बन सकता है sigma is equal to force upon area तो इसके relation कैसे कैसे बन जाएंगे ऐसे बन सकता है relation sigma 1 upon sigma 2 is equal to f1 upon f2 ऐसे बन सकता है ऐसे बन सकता है sigma 1 upon sigma 2 is equal to m1 upon m2 क्योंकि force का formula mg होता है है की नहीं तो जी जी cancel हो जाएगा ऐसे बन सकता है sigma 1 upon sigma 2 is equal to यह हो जाएगा r2 square upon r1 square क्यों क्योंकि area होता है πाई r square इस मस्ली proportionate पाई पाई cancel हो जाएगा तो एकदम ratio बैठाई दिएगा नोट करिए जाएगा देश क्योंकि पुल झाल जलिए जलिए बहुत अच्छे क्या बात है एक दम सही क्योंकि सिग्मा स्वीयम फोर्स लग रहा और किसकी बात कर रहा सिग्मा 1 अपॉन सिग्मा 2 इस इक्वार्ड टू आटू स्कूर अपॉन सिग्मा 1 अपॉन सिग्मा 2 आटू कितना है वन अपॉन और रवन कितना है 2 स्कूर 4 बहुत अच्छे